Hello friends hello friends कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Exam Zest में। जैसा कि आरआरबी की तरफ से कल ही एक नोटिस जारी हो चुका था कि आज पाँच बजे जो है आपकी लेवल फोर और लेवल सिक्स की जो है आंसर की जो आपका एग्ज़ाम अभी नौ मई और दस मई को हुआ है, आंसर की रिलीज़ कर दी जाएगी। तो जैसा कि इन्होंने नोटिस दिया था, ऑफिशियल नोटिस आप देख सकते हैं, टाइम भी इसके अंदर लिखा हुआ है। तो उसी प्रकार से इन्होंने जो लिंक है वो एक्टिव कर दिया है। अगर आपने अभी तक नहीं चेक किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट लिंक है, आप वहाँ से डायरेक्ट चेक कर सकते हैं। और जो बचे हुए लेवल थे, लेवल फाइव, थ्री और टू, उनका जो EXAM DATE है वो भी आ चुकी है। ऑफिशियल नोटिस क्या आया है उसकी तरफ हम चलेंगे। उससे पहले अगर आप चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो ऑफिशियल नोटिस जो है वो आप देख सकते हैं। ऑफिशियल नोटिस ये है, सी बी टी वन के बारे में बताया गया है कि ये आपका एक अप्रैल को हुआ था, और सी बी टी टू के बारे में जो हमारा लेवल फोर और सिक्स के लिए था नौ मई और दस मई को, उसके बारे में बताया गया। और तीसरा पॉइंट जो है वो हमारे काम का है, इसके अंदर आप देख सकते हैं कि पे लेवल टू, थ्री एंड फाइव का जो एग्ज़ाम हेल्ड होने हैं वो बारह जून को होने हैं, यानी कि आज से अगर अब देखा जाए तो लगभग तीस दिन आपके पास बचे हुए हैं। अगर आपको अपनी प्रिपरेशन चेक करनी है तो रोज़ एक मॉक टेस्ट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा आप अपनी रिवीजन पर ध्यान दीजिए। अगर अब हम इस पर बात करते हैं इसका एग्ज़ाम लेवल, जैसे कि लेवल फोर और लेवल सिक्स में आपको एग्ज़ाम लेवल काफ़ी हाई देखने के लिए मिला था। पज़ल और सिटिंग अरेंजमेंट के काफ़ी अच्छे सवाल आठ से नौ से आठ आठ सवाल हर शिफ्ट के अंदर आए हैं और वो भी काफ़ी लेंथी पज़ल थे। तो लेवल टू, थ्री और फाइव में जो एग्ज़ाम लेवल है वो क्या रहने वाला है, हम इस पर बात करते हैं और आपको किन टॉपिक पर फोकस ज़्यादा करना है उस पर भी हम इसमें इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो लेवल वाइज अगर मैं बात करता हूँ एग्ज़ाम की, तो एग्ज़ाम का लेवल जो है वो सेम ही रहेगा लेवल सिक्स और लेवल फोर से, क्योंकि लेवल टू के एग्ज़ाम लेवल आपका थोड़ा सा डाउन हो सकता है क्योंकि ये ट्वेल्थ लेवल का है, लेकिन बाकी के और थ्री लेवल जो है ये ट्वेल्थ के हैं, लेकिन जो लेवल फाइव का है वो ग्रेजुएट लेवल की पोस्ट है आपकी, तो उसके अंदर आपका एग्ज़ाम लेवल जो है वो सेम ही रहने वाला है। जैसे कि आपका लेवल फाइव, लेवल टू और लेवल थ्री है तो इसके अंदर डिफ़िकल्टी लेवल थोड़ा सा कम रह सकता है, लेकिन लेवल फाइव में आपको लेवल सिक्स और लेवल फोर के हिसाब से ही जो है लेवल एग्ज़ाम का क्वेश्चन जो है वो देखने के लिए मिलेगा।
ये बात लेवल की हो गई है। अब हम बात करते हैं आपको सब्जेक्ट मैथ के अंदर मैं बात करता हूँ तो आपको जितने भी फ्रैक्शन वाली वैल्यू है, जैसे कि टाइम एंड वर्क में आता है फ्रैक्शन वाली वैल्यू को सोल्व करना, और सी आई एस आई में आता है, और मेंसुरेशन के अंदर आपका आता है, तो ये आप अच्छे से कर लीजिए और अपनी कैलकुलेशन को बहुत अच्छे से करके रखिए, क्योंकि लेंथी सवाल है, संख्या जो है वो कट नहीं रही है, पॉइंटों में आपके आंसर आ रहे हैं, तो आपको वो सोल्व करना ही पड़ेगा, तभी आप एक्यूरेट आंसर तक पहुंच सकते हैं। मैथ के अंदर अगर आपकी कैलकुलेशन अच्छी है तो आप 35 में से आराम से 32 या 30 तक स्कोर कर सकते हैं। अगर आपकी कैलकुलेशन अच्छी नहीं है तो आप 20 तक ही कर पाएंगे, क्योंकि सवाल जो है वो लेंथी हैं और कैलकुलेशन भी ज़्यादा करनी पड़ रही है। और रीजनिंग के अगर मैं बात करता हूँ तो रीजनिंग के अंदर आप पज़ल और सिटिंग अरेंजमेंट और ऑड इवन आउट जो होते हैं इन पर आपका, और सीरीज़ के सवाल जो हैं इन पर आप फोकस ज़्यादा करके जाइएगा, क्योंकि पज़ल से आपके आठ सवाल यानी कि आठ क्वेश्चन जो है वो आने ही आने हैं। आठ सवाल का मतलब होता है कि आठ नंबर, और आप ये किस तरीके से बना पाते हैं या विद इन मिनट बना पाते हैं, या फिर आप इस एक सवाल को बनाने में तीन मिनट चार मिनट खर्चते हैं, तो वो अब आप अपनी स्पीड एक बार घर पे चेक कर लीजिएगा। पज़ल का बहुत मेन रोल रहने वाला है सी बी टी टू में। और अगर जीके की मैं बात करता हूँ तो जीके के लिए आपको करंट अफेयर को ध्यान में रखना है, और 2021 और 2020 का करंट अफेयर आप कर सकते हैं, 2021 और 2022 का करंट अफेयर आप कर सकते हैं, इससे ज़्यादा मत करिए, क्योंकि 2020 में से एक दो सवाल आएगा, अगर आप उसे ही पढ़ते हैं तो आपका जो है होच पोच हो सकता है और आप गलत कर सकते हैं। तो आप 2021 और 2022 का पढ़िए बस, बाकी आपने जितना भी पढ़ लिया है उसको रिवाइज़ जो है आप ज़रूर करते रहिए, क्योंकि रिवाइज़ से ही आपको चीज़ें याद रहेंगी, वरना आपका जो है डबल माइंड हो जाएगा। दो ऑप्शन आपको क्लिक करेंगे, ये भी है ये भी है, और आप फिर गलत सवाल पर टिक करके आ जाएंगे और आपके मार्क्स जो हैं वो नेगेटिव हो जाएंगे। बाकी इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर एनटीपीसी की तरफ से कोई और अपडेट आती है तो वो मैं आपको बता दूंगा। अगर आपने अब भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। Thank you.